नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपका उम्र 15 से 18 वर्ष के बीच में है तो उसके लिए कोरोना वैक्सीन टीकाकरण लेने के लिए रजिस्ट्रेशन चालू कर दिया गया है, जिसे आप appointment book करके अपना कोरोना वैक्सीन टीकाकरण दिला सकते हैं। तो दोस्तों, किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करना है तो इस वीडियो को लास्ट तक आपको बने रहना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है COWIN, इस प्रकार से टाइप कर देना। टाइप करने के बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है कोविन, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों, भारत सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और उसके बाद इस प्रकार से आपको नीचे आना और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा वैक्सीनेशन फॉर चिल्ड्रन और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा 15 से 18 वर्ष के लिए। तो दोस्तों, बुक करने के लिए आपको क्या करना होगा, तो एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा बुक योर स्लॉट, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और सबसे पहले इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है और उसके बाद गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद इस बॉक्स में ओटीपी को टाइप कर देना है और उसके बाद वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों, इस नंबर से जितने लोग भी रजिस्ट्रेशन करवाए होंगे तो इस प्रकार से नाम देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पे हम आपको बतला देते हैं कि एक मोबाइल नंबर से 4 फैमिली का रजिस्ट्रेशन किया जाता है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ऐड मेंबर, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर वैक्सीनेशन का फॉर्म जो है इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और इस फॉर्म को किस प्रकार से फिलअप करना है तो इस वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। तो दोस्तों, सबसे पहले जो इस बॉक्स में नाम को टाइप कर देना है और उसके बाद यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट कर देना है और इस बॉक्स में सबसे पहले अपना डेट ऑफ बर्थ का जो ईयर्स है इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए बच्चा का यहाँ पे देखिए फोटो आईडी प्रूफ में डॉक्यूमेंट में आप क्या देना चाहते हैं, यानी आपके पास क्या है। तो जैसे इस पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए सबसे फर्स्ट में ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, बहुत तरह के यहाँ पे डॉक्यूमेंट देखने के लिए आपको मिल रहा है। इसमें से जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे आधार कार्ड। और आधार सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इस बॉक्स में सबसे पहले अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है और फिर उसके बाद ऐड के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों सारा कुछ को हम फिलअप कर लिए और उसके बाद ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं।
और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल यहाँ पे दिखा दिया इस प्रकार से। और उसके बाद इस प्रकार से आपको नीचे आना और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन जो है कि यहाँ पे हो गया है। और यहाँ पे देखिए रेफरेंस आईडी नंबर और यहाँ पे सीक्रेट कोड नंबर भी देखने के लिए मिल रहा है। अब आपको यहाँ पर अपॉइंटमेंट बुक करना होगा, किस डेट में आपको जो है कि यहाँ वैक्सीन यहाँ पे आपको दिलवाना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया, दो ऑप्शन से जो है कि आप टीकाकरण लगवा सकते हैं। तो पहला ऑप्शन जो है कि सर्च बाय पिन के माध्यम से खोज सकते हैं, यानी एरिया का पिन कोड नंबर डालकर आप यहाँ पे खोज सकते हैं कि कहाँ पे जो है वैक्सीन दिलाया जा रहा है। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन जो दिया गया सर्च बाय डिस्ट्रिक्ट के नाम से भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए दोस्तों सर्च बाय डिस्ट्रिक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले स्टेट के नाम को सिलेक्ट करना होगा और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट कर लेना, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। और उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा एज और दोस्तों यहाँ पे वैक्सीन का प्रकार आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। पर यहाँ पे देखिए अभी अवेलेबल जो है कोवैक्सीन यहाँ पे दिलाया जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आज का जो डेट है यहाँ पे देखिए दो जनवरी है। तो सबसे पहले जो कि दो जनवरी की यहाँ पे देखिए कोई अवेलेबल यहाँ पे नहीं है, तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, तीन जनवरी को सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अगर इस तीन जनवरी को अगर खाली होगा तो इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा। सेंटर का नाम यहाँ पे देखिए इस प्रकार से देखने के लिए आपको मिल रहा है और कौन सा सेंटर में कितना खाली है तो इस प्रकार से यहाँ पे देखिए देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो जिस सेंटर में आप यहाँ पे appointment book करना चाहते हैं तो उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे देखिए इस सेंटर में हम बुक करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए नब्बे स्लॉट यहाँ पे खाली है, तो इस पे आपको क्लिक करना और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो है कि यहाँ पे आपको टाइम सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है किस टाइम में जो है कि आप appointment book करना चाहते हैं। तो यहाँ से जो है कि आपको टाइम पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से और उसके बाद आपको कंफर्म के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपका appointment book हो गया और यहाँ पे देखिए लिख दिया अपॉइंटमेंट सक्सेसफुल और यहाँ पे दोस्तों आपको एक मैसेज भी मिल जाता है। और उसके बाद डाउनलोड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कि रिसीविंग जो भी अपॉइंटमेंट का है आपको यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे देखिए दोस्तों अपॉइंटमेंट रिसीविंग जो कि इस प्रकार से यहाँ पे डाउनलोड हो गया और इस रिसीविंग से जाकर आप अपना जो भी सेंटर बुक किए हैं वहां पे जाकर जो है कोरोना वैक्सीन टीकाकरण लगवा सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है कि बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।